Hello friends, welcome to editorialanalysis by Simplified Civil Services. आज 18th मई को टोटल तीन आर्टिकल डिस्कस करेंगे। फर्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है the hyper politicisation of Indian higher education. ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है मेंस के पर्सपेक्टिव से। जी एस टू में डायरेक्टली आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, do you agree that Indian higher education plagued with hyper politicisation, a comment. इस तरह का क्वेश्चन हम यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे, एड्रेस करेंगे। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस किया जाएगा वो है social justice with growth. Social justice क्या है, ग्रोथ क्या है, ये सारे एस्पेक्ट कवर करेंगे। जो रीसेंट डिबेट चल रही है रिजर्वेशन देने की सिक्स फिफ्टी परसेंट से ऊपर, उसके क्या प्रॉज और क्या कॉन्स हैं उसके बारे में बात करेंगे। आर्टिकल काफ़ी अच्छा आया हुआ है। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करेंगे वो है can parties be de recognised और डी रजिस्टर। कल ये आर्टिकल कुछ टेक्निकल रीजंस के कारण शायद वीडियो में ऐड नहीं हुआ था, तो आज ये वाला आर्टिकल आपका फिर से डिस्कस किया जाएगा। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको नीचे दी गई होगी, या फिर आप जो है सिंप्लीफाइड सिविल सर्विस सर्च करिए और डायरेक्टली जो है आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है the hyper politicisation of Indian higher education. यह आर्टिकल द हिंदू में आया है। जी एस टू मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है। आपको डायरेक्टली हायर एजुकेशन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है मेंस में। जी एस टू में आएगा, health and education G S two से रिलेटेड है, तो आपको मेंस में क्वेश्चन कैसा पूछा जाएगा, डू यू थिंक और do you agree that Indian higher education is plagued by hyper politicisation. अब आपसे पूछा गया है क्या कि क्या आप एग्री करते हैं, तो आप अगर हाँ कहेंगे तो उसको आपको जस्टिफाई करने के लिए कुछ एग्जाम्पल्स देना ज़रूरी है। यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल्स की बात करेंगे। पिछले कुछ सालों में इंडिया में, अ, हायर एजुकेशन का पॉलिटिसाइजेशन हमेशा से था, लेकिन यहाँ पर एक्सेसिव पॉलिटिसाइजेशन की बात की जा रही है, हाइपर पॉलिटिसाइजेशन की बात की जा रही है। तो पहले आपको बताना होगा कि हायर एजुकेशन में पॉलिटिसाइजेशन कैसे हो रहा है और उसको जस्टिफाई करते हुए आपको कुछ एग्जाम्पल्स बताने होंगे। बाद में आप उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी बता सकते हैं कि इंडिया के लिए hyper politicisation of Indian higher education बिल्कुल भी अच्छा नहीं है और उसके रीजंस क्या-क्या हैं, उससे के क्या परिणाम हो सकते हैं शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में। इस तरीके से मेंस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है और इसी तरीके से यहाँ पर हम इस आर्टिकल के थ्रू इस मेंस के क्वेश्चन को एड्रेस करेंगे। अब आर्टिकल शुरू करते हैं। एक चीज़ बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो ये आर्टिकल आया है इसने करंट गवर्नमेंट एनडीए गवर्नमेंट को जिम्मेदार ठहराया है कि जो हाइपर पॉलिटिसाइजेशन हुआ है वो एनडीए गवर्नमेंट के कारण ही हुआ है। लेकिन इस तरीके से आप आंसर नहीं लिख सकते। आपका आंसर एक तरफा नहीं होना चाहिए, बायसनेस दिखाई नहीं देना चाहिए, आपका आंसर बैलेंस होना चाहिए। तो आप जब भी अपना आंसर शुरू करेंगे तो इस तरीके से शुरू करेंगे कि इंडियन इंडिपेंडेंस के बाद से ही जो इंडिया के हायर एजुकेशन है उसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस और पॉलिटिसाइजेशन होता आया है और ये भी फैक्ट है, ये सच है। ये भी सच है कि अभी रिसेंट ईयर में कुछ ज़्यादा ही पॉलिटिकल इंटरफेरेंस देखने को मिल रहा है, हाइपर पॉलिटिसाइजेशन देखने को मिल रहा है। तो दोनों चीज़ आपको लिखनी होगी, बैलेंस करके आंसर लिखना होगा, अदरवाइज़ आपको अच्छे मार्क्स नहीं मिलेंगे। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कि किस तरीके से पॉलिटिसाइजेशन यूनिवर्सिटी का होता आया है, पहले किस तरीके से होता था। जो आपके पॉलिटिशियन होते हैं पाँच दस साल रहते हैं, उनको पता है उनका करियर ज़्यादा नहीं है, तो वो जो पैसा कमाते हैं उससे क्या करते हैं, कॉलेजेस खोल लेते हैं, यूनिवर्सिटी खोल लेते हैं, उन्हीं में बच्चों को पढ़ाते हैं, उससे पैसा बनाते हैं। तो उसमें भी एक करियर, बहुत सारे इंडिया में जो है इंस्टीट्यूशंस हैं, यूनिवर्सिटी है जो कि पॉलिटिशियन ओन कर रहे होते हैं। उनके पास पावर होती है, उनके पास ज़मीन आसानी से मिल जाती है, उन्हें पता होता है कि आ, कौन सी ज़मीन जो है आगे चल के हाईवे बनने वाली है, तो वो वहाँ पहले सस्ते में ज़मीन खरीद के रख लेते हैं। तो इस तरीके से आ, जो है जो पॉलिटिशियन है वो पूरा का पूरा यूनिवर्सिटी और हायर एजुकेशन कैप्चर करे हुए हैं। तो ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा, जो आपके मिनिस्टर्स होते हैं, जो आपके मंत्री होते हैं, वो क्या करते हैं, वो जनरली डिक्लेयर करते हैं कि इस एरिया में यूनिवर्सिटी बनेगी, इस एरिया में कॉलेजेस बनेंगे। तो ये जो अनाउंसमेंट होता है, जो घोषणा होती है, वो पॉलिटिकली एडवांटेजेस लोकेशन पे होती है। कई बार ये इलेक्टोरेट को खुश करने के लिए होती है, मेरिट को देखा नहीं जाता है। जैसे आप रायबरेली की बात कर सकते हैं, सोनिया गांधी कई सारी इस तरीके की अनाउंसमेंट कर चुकी हैं और वहाँ पर चीज़ें रायबरेली को मिली है। लेकिन उसके पास में बहुत सारी ऐसी जगह हैं यूपी में ही जहाँ पर यूनिवर्सिटी दूर दूर तक नहीं है और ऑलरेडी जो है रायबरेली में, बरेली में काफ़ी सारे इंस्टीट्यूशन है, तो वहाँ ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसके बाद भी क्योंकि वो पॉलिटिकली एडवांटेजेस लोकेशन है, वहाँ पर जो है यूनिवर्सिटी खोली जा रही है। तो आपको यहाँ डायरेक्टली क्या देखने को मिल रहा है, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस देखने को मिल रहा है हायर एजुकेशन। इवन कहाँ खोले जाएंगे कहाँ नहीं खोले जाएंगे, ये डिसीज़न भी पॉलिटिक्स पे ही डिपेंड कर रहा है। इसके अलावा अगर आप वाइस चांसलर के अपॉइंटमेंट की बात करें, डायरेक्ट इन्फ्लुएंस होता है। वाइस चांसलर जो है डिसाइड कौन कर रहा है, केंद्र सरकार डिसाइड कर रही है। तो यहाँ पर डायरेक्टली किस किसका जो है रोल रहता है, केंद्र सरकार का। जेएनयू की बात कर लीजिए, जेएनयू में वाइस चांसलर अगर केंद्र सरकार की नहीं सुनते तो उन्हें बाहर कर दिया जाता है। जैसे ही सरकार बदलती है सारे वाइस चांसलर खुद ही रिज़ाइन कर देते हैं। क्यों? क्योंकि नई गवर्नमेंट आएगी और उनकी आइडियोलॉजी वाले वाइस चांसलर ही यूनिवर्सिटी को लीड करना चाहिए। तो ये चीज़ें आपको देखने के लिए मिलती है। नेक्स्ट क्या है? अपॉइंटमेंट ऑफ प्रोफेसर्स। जब आप वाइस चांसलर का अपॉइंटमेंट कर लेते हैं तो पूरी अपॉइंटमेंट प्रोसेस कहीं ना कहीं पॉलिटिसाइज हो जाती है। अब वाइस चांसलर ही रिक्रूट कर रहा होता है तो जो प्रोफेसर्स होते हैं वो मेरिट बेसिस पे नहीं, पर्टिकुलर आइडियोलॉजी को अगर बिलोंग कर रहे हैं तो उनको जो है पद में नियुक्ति दी जाती है, अदरवाइज़ उनको नियुक्ति नहीं मिल रही है। तो मेरिट बेसिस की बजाय एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी को अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो आपको नियुक्ति दी जा रही है और ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है। क्यों? क्योंकि आप एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी को ही प्रमोट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से हमें इंडिपेंडेंस के बाद से पॉलिटिसाइजेशन देखने को मिला है और इसके जो एग्जाम्पल्स हैं उसके बारे में भी बात करेंगे, जो करंट इवेंट्स हुए हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। हालांकि इंडिपेंडेंस के बाद एक चीज़ का ध्यान रखेंगे कि इंडिया में चाहे वो राइट विंग के व्यूज़ हो या लेफ्ट विंग के व्यूज़, इसे रखने में, इसमें रिसर्च करने में कभी एकेडमिशियंस को पनिश नहीं किया गया। बहुत कम केसेस आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन रीसेंट गवर्नमेंट में ये चीज़ें आपको देखने के लिए मिल रही है कि अगर आप माइनॉरिटी व्यू ले रहे हैं, माइनॉरिटी का मतलब यहाँ पर रिलीजियस और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर आपका जो ओपिनियन है वो सबको ही नहीं मान रहा है, आपका ओपिनियन माइनॉरिटी में आ जाता है, तो आपके ओपिनियन को दबाया जा रहा है और इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। अगर कोई भी प्रोफेसर या फिर कोई भी राइटर आर्टिकल लिखता है और कोई बड़ी यूनिवर्सिटी में है तो उनको यूनिवर्सिटी से बाहर कर देना, उनके आर्टिकल को बोलना कि आप ये आर्टिकल को वापस ले लीजिए, नहीं तो आप जॉब से रिज़ाइन कर दीजिए, इस तरह के जो इवेंट्स हैं वो पिछले दस सालों में बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। अब इससे नुकसान क्या होगा? तो सबसे पहले जो नुकसान होगा वो बात कर लेते हैं इकोनॉमिकली क्या नुकसान होगा। जब आपको स्वतंत्रता ही नहीं होगी लिखने की तो आप इनोवेशन कैसे करेंगे, आप रिसर्च कैसे करेंगे? जब इनोवेशन रिसर्च नहीं होगा तो फिर नई चीज़ें नहीं आएंगी, तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट कैसे होगा? पॉसिबल ही नहीं है इकोनॉमिकली डेवलप होना। तो एक सबसे बड़ा इशू ये आएगा कि इंटेलेक्चुअल लोग का जो स्पेस है वो कम होते जा रहा है और ऐसे में जो इनोवेशन है, जो रिसर्च है, वो भी कम होती चली जाएगी। दूसरा भी सोशल एस्पेक्ट की बात करते हैं, ये इकोनॉमिक हो गया। सोशल कॉन्सिक्वेंस क्या होंगे? जब आप जो स्वतंत्रता है लिखने की उसे कम कर देंगे, उसे ख़त्म कर देंगे, तो सिर्फ मेजॉरिटी व्यूज़ को ही सुना जाएगा और कहा जाएगा। तो कहीं ना कहीं सोचने में भी जो आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग होती थी वो ख़त्म हो जाएगी, इनोवेशन ख़त्म हो जाएगा। और अगर आप अगेंस्ट में लिखते भी हैं तो आपको दबाया जा रहा है, इसका मतलब जो यूनिवर्सिटी है वो इनटॉलरेंट हो चुकी है और डिस्क्रिमिनेशन और इनटॉलरेंस इन सारी चीज़ों को बढ़ावा मिलेगा। लेकिन अगर आप देखें तो इंडिया इंडिपेंडेंस के बाद जो यूनिवर्सिटी है वो एक डिबेट का अड्डा रहा है। वहाँ पर हर व्यूज़ को कैटर किया जाता है, सबको सुना जाता है और लॉजिकली ही उस, उस व्यू के काउंटर दिए जाते हैं। यहाँ पर एक व्यू को ज़्यादा उठाया नहीं जाता, इसलिए नहीं उठाया जाता कि वो मेजॉरिटी उसको एक्सेप्ट कर रही है या फिर जो पॉलिटिक्स है वो उसे एक्सेप्ट करती है, उस व्यू को सपोर्ट करती है। यहाँ पर चाहे मेजॉरिटी व्यू हो या माइनॉरिटी व्यू हो, दोनों व्यू को सुने जाते हैं और उसके बाद डिबेट होती है। और ये डिबेट कल्चर इंडिया की हिस्ट्री का बहुत समय से पार्ट रहा है। चाहे आप महाभारत देख लीजिए, चाहे आपके जितने भी उपनिषद हैं, क्वेश्चन आंसर फॉर्म में होते थे, एक सवाल फिर उसका आंसर, एक सवाल फिर उसका आंसर। तो ये हमारे जो है कल्चर में है ये डिबेट सिस्टम, और ये डिबेट सिस्टम पिछले कुछ समय में टूटता हुआ या ख़त्म होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो इससे होगा क्या, टॉलरेंस नहीं होगा सोसाइटी में, और टॉलरेंस अगर इस चीज़ के लिए नहीं है, अदर व्यू के लिए नहीं है, तो फिर अदर रिलीजन, अदर कास्ट, इन सब में भी आपको इंटॉलरेंस वाली चीज़ें दिखाई देगी। जो सोशल फैब्रिक होगा वो खतरे में आ सकता है। ऑब्वियसली पॉलिटिक्स को भी नुकसान होगा, क्योंकि सिर्फ एक ही व्यू या फिर मेजॉरिटी व्यू ही अगर आपका जो है पब्लिक डोमेन में आ रहा है तो, और माइनॉरिटी व्यूज़ आपके पब्लिक डोमेन में नहीं आ रहे, तो सरकार को अगर कोई क्रिटिसाइज़ करना भी चाहे तो वो नहीं कर पा रहा है। और अगर वो नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब ये है कि जो सरकार में है वो जो भी कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, ऑटोक्रेसी आ सकती है, डिक्टेटरशिप आ सकती है। तो ये सारी चीज़ें हमारी डेमोक्रेसी के लिए भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती है in the long run. Technologically development नहीं होंगे, टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट हो गया। एथिक्स और मॉरलिटी के पर्सपेक्टिव से देखें तो सोसाइटी के मॉरल और एथिकल फैब्रिक भी खतरे में आएगा, क्योंकि सिर्फ एक ही व्यू जो है उसी को सुपीरियरिटी दी जा रही है। तो ये सब आपके क्या हो जाएंगे, कॉन्सिक्वेंसेस हो जाएंगे। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जो पहला एग्जाम्पल है वो रिसेंटली जो राहुल गांधी जी हैं उन्होंने कहा था कि जो करंट गवर्नमेंट है वो सारे वाइस चांसलर का अपॉइंटमेंट उन्हीं का कर रही है जो उनकी आइडियोलॉजी के हैं, मेरिट बेसिस पे नहीं कर रही है। और इसलिए जितने भी नॉन बीजेपी गवर्नमेंट के स्टेट थे वो वाइस चांसलर के अपॉइंटमेंट में अपनी खुद की पावर लेना चाहते हैं। वो जो वाइस चांसलर का अपॉइंटमेंट है वो खुद करना चाहते हैं। और इसमें सुप्रीम कोर्ट में केस भी चल रहा है। केरला हो, तमिलनाडु हो, इन स्टेट में जो स्टेट यूनिवर्सिटी है उसमें जो चांसलर वाइस चांसलर हैं उसका अपॉइंटमेंट, चांसलर तो गवर्नर होते हैं, वाइस चांसलर का अपॉइंटमेंट की जो पावर है वो स्टेट गवर्नमेंट रखना चाहती है। ठीक, इसके अलावा एकेडमिक फ्रीडम भी बहुत ज़्यादा खतरे में है। अगर कोई लिखना चाहता है तो वो भी डर डर के लिख रहा है कि कहीं मैं गवर्नमेंट के अगेंस्ट में लिखूं तो हो सकता है मुझे रिज़ाइन करना पड़े या मुझे बाहर कर दिया जाए।
इस तरह का एक एग्जाम्पल है अशोक यूनिवर्सिटी का 2021 का एग्जाम्पल है, जिसमें पॉलिटिकल साइंटिस्ट प्रताप भानु मेहता ने एक आर्टिकल लिखा था और उन्होंने कहा था कि जो इंडिया की पॉलिटिक्स है उसको कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ को क्या करना चाहिए, उसको ऑनर करना चाहिए, ऐसा उन्होंने लिख के केंद्र सरकार को क्रिटिसाइज़ किया था। उसके बाद जो है उनको अपने पद से रिज़ाइन करना पड़ा था। ठीक, उन्हें दबाव डाला गया कि या तो आप आर्टिकल वापस ले लीजिए या रिज़ाइन कर दीजिए, और उसके बाद इन्होंने रिज़ाइन कर दिया। तो जो एकेडमिक फ्रीडम है उसमें खत, वो खतरे में है और यहाँ पर ये एग्जाम्पल आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा एक प्रोफेसर सीमा दलवई थी जो कि फैकल्टी मेंबर थी ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी में, उनके अगेंस्ट में आर्टिकल लिखा था उन्होंने, उनके अगेंस्ट में ऑनलाइन जो है कैंपेन चलाया गया था राइट विंग ग्रुप्स के द्वारा। तो इस तरीके से जो एकेडमिक फ्रीडम है उसको दबाया जा रहा है। इसके अलावा एक और एग्जाम्पल है, Tata institute of social science TISS, TISS में एक पीएचडी स्टूडेंट को सस्पेंड कर दिया गया था। उसको कहा गया था कि वो एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है। हालांकि जो स्टूडेंट यूनियन है जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने बताया उसे इसलिए जो है सस्पेंड किया गया है क्योंकि वो एंटी स्टूडेंट पॉलिसीज़ के जो केंद्र सरकार की पॉलिसी है उस प्रोटेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहा था। तो कहीं ना कहीं जो भी केंद्र सरकार के अगेंस्ट में जा रहा है, जो भी इंटेलेक्चुअल्स अगेंस्ट में जा रहे हैं, उनके लिए जो स्पेस है, पब्लिक स्पेस, राइटिंग स्पेस, वो धीरे-धीरे ख़त्म होती जा रही है। नाउ अब कंक्लूजन की बात कर लेते हैं। तो आज के समय में जो हाइपर पॉलिटिसाइजेशन हो रहा है हायर एजुकेशन का, वो इंडिया के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, इंडिया के हायर एजुकेशन के लिए और सिविक लाइफ के लिए भी अच्छा नहीं है। अगर इंडिपेंडेंट एकेडमिक सेक्टर नहीं रहेगा, कॉलेजेस को ऑटोनॉमी नहीं मिलेगी तो इनोवेशन नहीं होगा, इनोवेशन नहीं होगा तो इंडिया इकोनॉमिकली बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ सकता और सोशली भी एक ही पर्टिकुलर व्यू या फिर मेजॉरिटी व्यू चलेगा तो जो माइनॉरिटी व्यू है वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा, उससे भी आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग ख़त्म हो जाएगी, ऑटोक्रेसी आ सकती। तो ओवरऑल आप जो है यहाँ पर चीज़ें समअप कर सकते हैं और समअप करते हुए लिख सकते हैं कि अगर इंडिया को जो है हायर एजुकेशन में टॉप पर पहुँचना है, वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज़ में टॉप पे रैंक पे जाना है, तो इंडिया को जो हाइपर पॉलिटिसाइजेशन हो रहा है उससे अपने आप को रोकना चाहिए, बचाने की ज़रूरत है, केंद्र सरकार को अपने आप को दूर करने की ज़रूरत है। होपफुली ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। ये हमारा आर्टिकल। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है सोशल जस्टिस विथ ग्रोथ। ये आर्टिकल indianexpress में आया है, जी एस टू मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। जो चीज़ें मैं मेंशन करूंगा प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, उसे ध्यान से सुनेंगे। जो आर्टिकल है वो किसके ऊपर आया है? रिजर्वेशन के ऊपर आया है। रिसेंटली हमने एक आर्टिकल पढ़ा था और रिजर्वेशन के लाने के लिए जो फंडामेंटल रीजंस हैं वो उन सारी चीज़ों की मैंने चर्चा की थी। सारी चीज़ें आपको अच्छे से एक्सप्लेन की थी कि इंडिया में रिजर्वेशन किस तरीके से इवॉल्व हुआ है, करंट स्टेटस क्या है और क्या चीज़ें इसमें चेंजेस होनी चाहिए फ्यूचर में।
रिसेंटली इलेक्शंस चल रहे हैं अठारहवीं लोकसभा के और ऑब्वियस है कि रिजर्वेशन का मुद्दा आएगा ही आएगा। इंडिया अलायंस के जो लीडर हैं, कांग्रेस के जो लीडर हैं राहुल गांधी, उन्होंने रिसेंटली कहा कि जो 50 परसेंट सीलिंग है, 50 परसेंट सीलिंग किसके लिए है? ओबीसी, एससी और एसटी, इन तीनों को मिलाकर 50 परसेंट से अधिक रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता। ये सीलिंग किसने लगाई है? सुप्रीम कोर्ट ने लगाई है। कौन से केस में? इंदिरा साहनी 1992 का ये जो केस था, इस केस में ये सीलिंग लगाई गई है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर 50 परसेंट से ज़्यादा रिजर्वेशन दिया जाएगा तो ये रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन हो जाएगा जो बाकी कम्युनिटी हैं, जो जनरल क्लास के लोग हैं उनके लिए। ठीक, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। लेकिन रिसेंटली राहुल गांधी जी ने कहा कि ये सीलिंग को हम कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट ला के ख़त्म कर देंगे और ओबीसी एससी एस टी को और रिजर्वेशन दिया जाएगा। तो एज अ पॉलिटिकल टूल इसे इस्तेमाल किया जा रहा है, जो सही नहीं है। आ, सही नहीं है उसके रीज़न की बात करेंगे और सही है उसके रीज़न्स की बात करेंगे। आपको मेंस में क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि 50 परसेंट सीलिंग अगर ब्रीच होती है तो रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन होगा, डू यू एग्री? तो आप यहाँ पर, या फिर आपको पूछा जा सकता है क्रिटिकली एनालाइज, तो आपको प्रॉज में भी कुछ पॉइंट लिखने होंगे और कॉन्स में भी लिखने होंगे। तो ऑब्वियसली रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन होने की संभावनाएँ बहुत ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि जो बची हुई कम्युनिटी है उन्हें पूरा रिजर्वेशन तो नहीं मिल रहा है, उनके लिए जो 40 परसेंट बची हुई सीट्स है उस पर S C, S T, O B C और जनरल कैटेगरी सभी फाइट कर सकते हैं। तो वहाँ पर वो सीट सिर्फ जनरल वालों के लिए नहीं है, तो कहीं ना कहीं रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। इसके पीछे और भी आपको रीजंस देने होंगे। दूसरा, रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, क्यों? क्योंकि ये सोशल जस्टिस इंश्योर कर रहा है। ये पॉइंट आपको अच्छे से लिखना पड़ेगा और इसी पॉइंट के बारे में इस आर्टिकल में बात की गई है। तो यहाँ पर सोशल जस्टिस की बात कर लेते हैं। सोशल जस्टिस पता चल गया तो आर्टिकल पूरा समझ में आ जाएगा। सोशल जस्टिस होता क्या है? Social justice denote that all people are treated fairly without any social distinction. जितने भी लोग हैं अलग-अलग सोसाइटी में अलग-अलग कास्ट के, शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, शेड्यूल्ड कास्ट हैं, वुमेन हैं, ओबीसी कम्युनिटी के लोग हैं, सबको फेयरली ट्रीट करना ही सोशल जस्टिस है। इसका मतलब क्या है? सोशल जस्टिस का मतलब है कि सोसाइटी में प्रिविलेजेस नहीं होना चाहिए और सोशल जस्टिस को स्ट्रेंथन करना है तो हमें S C, S T, O B C और वुमेन्स जो कम्युनिटी है उनकी कंडीशंस को स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। चीज़ें क्लियर है? ये आपका सोशल जस्टिस हो गया। और ग्रोथ तो आप जानते ही हो, जो प्रोडक्शन बढ़ रहा है, जो इनकम बढ़ रही है, जो एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है, उसे हम जीडीपी से डिनोट करते हैं, ग्रोथ से डिनोट करते हैं। तो जो ग्रोथ होनी चाहिए वो हर सेक्शन की होनी चाहिए, सोशल जस्टिस भी होना चाहिए, उनको फेयरली ट्रीट भी किया जाना चाहिए और ग्रोथ भी ग्रोथ के बेनिफिट्स भी उनको मिलना चाहिए और उसके लिए रिजर्वेशन एज अ टूल यहाँ पर इस्तेमाल किया जा सकता है। जो आर्टिकल लिखा गया है वो कांग्रेस के लीडर नहीं लिखा है, लेकिन कुछ पॉइंट्स काफ़ी अच्छे हैं जो आपको मेंस आंसर में लिखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चूँकि कांग्रेस पार्टी ने ये कहा है कि हम अमेंडमेंट लाएँगे, तो इसके अगेंस्ट में दो यहाँ पर रीजंस दिए जा रहे हैं कि ऐसी चीज़ें क्यों नहीं की जानी चाहिए। रिवर्स डिस्क्रिमिनेशन कैसे होगा वो मैंने आपको बता दिया। पहला तो लीगल आर्गूमेंट है कि भाई सुप्रीम कोर्ट में ये स्टैंड ही नहीं करेगा और ये कॉन्स्टिट्यूशन की स्पिरिट और लेटर के अगेंस्ट में है, ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट है इकोनॉमिक पॉइंट है कि अगर आप इतना ज़्यादा रिजर्वेशन देंगे तो आप टैलेंट, स्किल और मेरिट ये तीनों चीज़ों को जो है कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे और ये तीनों चीज़ें अगर कॉम्प्रोमाइज़ होगी तो इंडिया की जो इकॉनमी ग्रोथ है, जो इकोनॉमिक आउटकम्स हैं वो बहुत पुअर आएँगे। तो जो एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी आर्टिकल 337 में दिया हुआ है, जिस पे प्रीलिम्स में 2023 में क्वेश्चन भी पूछा गया था, वो इंश्योर नहीं हो सकेगी अगर आप बहुत ज़्यादा रिजर्वेशन दे देते हैं तो। ठीक, तो ये क्या थे, इसके अगेंस्ट में रीजंस दिए जा रहे थे जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की यहाँ बात कर रहे थे, जो सीलिंग्स यहाँ पर ख़त्म करने की बात की जा रही थी 50% की सीलिंग की। अब यहाँ पर जो आर्टिकल दिया गया है उसमें जो रीजंस दिए हैं, इकोनॉमिक रीज़न और आपका लीगल रीज़न, उसको काउंटर करने के लिए कुछ एविडेंस शो किए हैं, कुछ नेचुरल एक्सपेरिमेंट्स जो कि ऑलरेडी चल रहे हैं उसी से रिलेटेड एविडेंस यहाँ पर दिखाए गए हैं। नेचुरल एक्सपेरिमेंट की बात करें तो ये एक रिसर्च मेथडोलॉजी है जिसे इकोनॉमिक्स यूज़ कर रहे हैं to study the effects of policy changes in the real life. Natural experiment lab experiment से अलग होते हैं क्योंकि लैब के जो एक्सपेरिमेंट होते हैं वो कंट्रोल्ड होते हैं, नेचुरल एक्सपेरिमेंट कंट्रोल्ड नहीं होते। इसका मतलब आप किसी जगह पे पायलट प्रोजेक्ट शुरू करिए, दो साल तीन साल पायलट प्रोजेक्ट एक पर्टिकुलर प्लेस पे चलाइए और उसके बाद फिर आप जो है जहाँ पर नहीं है वो प्रोजेक्ट और जहाँ पर है उसको कंपेयर कर सकते हैं नेचुरल एनवायरनमेंट में और फिर उसको जो है कंपेयर करके फाइनल अपने रिजल्ट दे सकते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, नेचुरल एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। नाउ लकीली नेचुरल एक्सपेरिमेंट करने के लिए हमारे पास ऑलरेडी साइट है। कौन सी साइट है? तमिलनाडु स्टेट। तमिलनाडु स्टेट ऐसा स्टेट है जहां पर 69% OBC plus SC ST reservation दिया जा रहा है। ये 50% से अधिक है। 1990 में टोटल तमिलनाडु में जो कोटा था उसे 69% कर दिया गया। 1992 में इंदिरा साहनी केस हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने 50% की जो सीलिंग थी उसे इम्पोज कर दी।
उस समय जयललिता जो है चीफ मिनिस्टर थी और प्राइम मिनिस्टर आपके नरसिम्हा राव जी थे। तो उनकी मदद से नाइन शेड्यूल में अमेंडमेंट करके इस एक्ट को, इस लॉ को प्लेस कर दिया गया, जिसके through 69 percent S C S T और ओबीसी कम्युनिटी को रिजर्वेशन दिया जा रहा है। अब आप बोलोगे नाइन शेड्यूल क्या हो गया सर, ऐसा क्या हो गया? नाइन शेड्यूल में क्या है यार, ये फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से आया है, जब प्राइम मिनिस्टर आपके कौन थे, जवाहरलाल नेहरू। ये क्वेश्चन यूपीएससी प्री में पूछा जा चुका है। नाइन शेड्यूल की खास बात क्या है, उस समय जो लैंड रिफॉर्म्स थे वो बेसिकली आपके क्या कर रहे थे, वॉयलेशन कर रहे थे राइट टू प्रॉपर्टी का, जो फंडामेंटल राइट है। तो नाइन शेड्यूल बनाया गया और उस अमेंडमेंट में, उस अमेंडमेंट में ये किया गया फर्स्ट शेड्यूल में कि नाइन शेड्यूल के अंदर जो भी लॉ प्लेस किए जाएंगे इसका जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकेगा। इसका मतलब जितने भी लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड एक्ट हैं उनको आप नाइन शेड्यूल में डाल दीजिए और इसके अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट नहीं जाया जा सकेगा। तो यहाँ से नाइन शेड्यूल आया और इसी तरीके से जो 69% वाला लॉ था, एक्ट था, उसे भी नाइन शेड्यूल में प्लेस कर दिया और फिर इसका भी जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकेगा। हालांकि 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने I R Coelho case में, इसके बारे में आप जानते होंगे, I R Coelho case में कहा था कि प्रोस्पेक्टिवली अगर आर्टिकल 14, 21 और 19 का वॉयलेशन हो रहा है किसी लॉ के अंदर और इवन वो नाइन शेड्यूल के अंदर भी प्लेस्ड है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल रिव्यू करेगी ही करेगी और उसे नल एंड वॉइड भी कर सकती है। तो जो आर्टिकल 14, 19 और 21 है उसे हम क्या बोलते हैं, गोल्डन ट्रायंगल फंडामेंटल राइट्स बोलते हैं। ये चीज़ें आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। I R Coelho case आपको कभी भी प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, मेंस में ऑलरेडी पूछा गया है। तो 2007 के बाद से अगर ये चीज़ें होगी, 14, 19 और 21 का वायलेशन होगा तो सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल रिव्यू भी कर सकता है और उसको नल एंड वॉइड भी कर सकता है। खैर ये छोड़ते हैं, ये 1992 में आपकी नेचुरल एक्सपेरिमेंट साइट कौन बन गई, तमिलनाडु बन चुका था। अब तमिलनाडु स्टेट 93 से 2023 के बीच में किस तरीके से वहाँ इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है compare to the state where the reservation is less than 50%, ये हम यहाँ पर कंपेयर करेंगे और इन सारी चीज़ को जो डेटा है इसको आप लिख सकते हैं अपने आंसर में। 1993 और 2023 के बीच में पर कैपिटा जीडीपी अगर सबसे ज़्यादा ग्रो की है तो वो तमिलनाडु में की है आफ्टर कर्नाटका। इसका मतलब second highest growth in per capita GDP Tamil Nadu में हुई है इन 30 ईयर्स में। तो हो सकता है कि आपको ये लगे कि ये जो ग्रोथ हो रही है वो किसके कारण हो रही है, जो ओवरसीज से रेमिटेंस आ रहा है, जो इनकम बाहर से आ रही है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो 1993 के बीच, 1993 से 2023 के बीच में जो नंबर ऑफ फैक्ट्री है तमिलनाडु में डबल हो गई है, सिर्फ गुजरात की तमिलनाडु से ज़्यादा है। इन्वेस्टमेंट एमएसएमई में सबसे ज़्यादा हुआ है जितने भी स्टेट हैं टोटल इंडिया में। इसके अलावा अगर प्रोडक्शन की बात करें तो प्रोडक्शन में भी नंबर टू पे है महाराष्ट्र के बाद से। और जो टोटल वर्कर, अ, यहाँ पर एम्प्लॉय किए गए हैं इन तीस सालों में वो सबसे ज़्यादा हैं और इनको जो वेज दी जा रही है वो भी सबसे अधिक है। अगर आप महाराष्ट्र से कंपेयर करेंगे तो इनकी जो वेज है वो सेवेंटी परसेंट ज़्यादा हाई है यहाँ पर तमिलनाडु में जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं। जो आईफोन मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, जो, अ, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, उसमें फोर्टी परसेंट मैन्युफैक्चरिंग अकेले तमिलनाडु में हो रही है। और कांचीपुरम तमिलनाडु का जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से टोटल वन थर्ड जो है आपका मोबाइल का एक्सपोर्ट हो रहा है पूरे वर्ल्ड में, और वन थर्ड कांचीपुरम की पॉपुलेशन दलित है। तो ये जो डेटा है, ये जो एम्पेरिकल एविडेंस है, ये शो कर रहा है कि economic outcomes, economic growth reservation के कारण कम नहीं हो रही है। और ये जो आर्गूमेंट है कि, अ, जो मेरिट बेस पे लोगों को नहीं लिया जाएगा तो इकोनॉमिकल एफिशिएंसी, एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी ख़त्म हो जाएगी, तो उसको काउंटर करने के लिए ये एविडेंसेस दिए गए हैं। चीज़ें क्लियर है क्या? ये चीज़ें आप अपने आंसर में लिख सकते हैं। दूसरा, आप इसको काउंटर करने के लिए बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि जितनी आबादी उतना रिजर्वेशन उतना हक, इस तरीके से जो है ये डिबेट भी चल रही है। तो ये इन सारी डिबेट से अपने को बचना है। टू बी ऑनेस्ट, अगर देखा जाए India as a developed country, अगर इंडिया को बनना है तो इंडिया को रिजर्वेशन से आने वाले समय में ऊपर उठना पड़ेगा। ये बहुत सस्ता जो है तरीका है सरकार के द्वारा वोट्स लेने का। क्यों सस्ता तरीका है? जब तक आप इकोनॉमिक पाई नहीं बढ़ाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप किसको वो पाई जो है डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। आपको जो इनकम है उसको बढ़ाना पड़ेगा, जो जॉब्स है उसे बढ़ाना पड़ेगा। अगर ये, अ, जो इकोनॉमिक पाई है, जॉब्स नहीं बढ़ेगी, इनकम नहीं बढ़ेगी, तो आज जिनको आप रिजर्वेशन दे रहे हैं कल दूसरी कम्युनिटी उठ के आ जाएगी। जैसे पाटीदार आ गए, जाट आ गए, म-, मराठा मूवमेंट हुआ, इस तरीके से हर एक कम्युनिटी बोलेगी हमें रिजर्वेशन चाहिए। तो सरकार को जो फोकस करने की ज़रूरत है वो इकोनॉमिक पाई बढ़ाने की ज़रूरत है और उसके लिए रिफॉर्म्स करने की ज़रूरत है। प्रो मार्केट रिफॉर्म्स बहुत ज़रूरी है, प्रो बिजनेस रिफॉर्म से दूर रहने की ज़रूरत है, क्रोनी कैपिटलिज्म को ख़त्म करने की ज़रूरत है, करप्शन ख़त्म, ये सारी चीज़ें होगी तो ही इंडिया डेवलप होगा। रिजर्वेशन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए दैट्स अ डिफरेंट थिंग, लेकिन जब तक आप पाई नहीं बढ़ा करेंगे, इकोनॉमिक इनकम नहीं बढ़ाएंगे, तब तक इंडिया ग्रो नहीं कर सकता। और एक बार आप पाई बढ़ाइए उसके बाद रिजर्वेशन दीजिए तो किसी को विरोध भी नहीं होगा। सोशल जस्टिस करने के लिए दे, दे सकते हैं, लेकिन जब तक के पाई नहीं बढ़ता तब तक के कोई फ़ायदा नहीं। तो ये बेसिकली पूरा आर्टिकल था, चीज़ें होपफुली आपको क्लियर हो गई होंगी। हमारा नेक्स्ट और आज का लास्ट आर्टिकल है can parties be D recognised और डी रजिस्टर्ड। यह आर्टिकल द हिंदू में आया है, G S two mains polity के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है।
इलेक्ट्रल रिफॉर्म से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आता है तो ये आर्टिकल में जो चीज़ें दी हुई है उसे आप मेंशन कर सकते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो पावर है उससे रिलेटेड अगर आपको मेंस में क्वेश्चन आता है तो यहाँ पर आप उसकी पावर का भी जिक्र कर सकते हैं कि उसको डी रजिस्ट्रेट रजिस्टर्ड करने की पावर नहीं है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को। ये एक गैप है, ये पावर बहुत समय से election commission of India demand कर रहा है लेकिन उसे ये पावर नहीं दी गई है। तो इसी के बारे में हम इस आर्टिकल में चर्चा करेंगे। अब आर्टिकल शुरू करते हैं। आर्टिकल न्यूज़ में क्यों आया है इसे देख लेते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने रिसेंटली एक रिपोर्ट रिलीज़ की है। वो रिपोर्ट किसके ऊपर है? Enforcement of model code of conduct, जिसमें इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि वो हर पॉलिटिकल पार्टी के स्टार कैंपेनर से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो इस किसी भी तरह के ऐसे कमेंट ना करें जिसके कारण सोसाइटी का जो फैब्रिक है वो खतरे में आ जाए, जो कम्युनिटीज़ के बीच में पीस है, कम्युनल हार्मनी है, वो खतरे में आ जाए। एक कम्युनिटी को दूसरे कम्युनिटी के अगेंस्ट में ना किया जाए, ऐसे स्टेटमेंट देने से अपने आप को रिफ्रेन करें और स्टार कैंपेनर क्या करें, एग्जाम्पल की तरह लीड करें बाकी कैंपेनर्स के लिए। इस तरह के कोई भी स्टेटमेंट ना दिए जाएं, स्पेशली स्टार कैंपेनर्स के द्वारा। रिसेंटली पॉलिटिकल पार्टीज़ में आपने देखा होगा स्टार कैंपेनर जो बड़े-बड़े लीडर हैं वो हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, जाति के नाम पे वोट मांगे जा रहे हैं, पोलराइजेशन हो रहा है और वोट कंसोलिडेट करने की कोशिश की जा रही है। चाहे पॉलिटिकल पार्टी कोई भी हो, कास्ट और जाति के नाम पर वोट मांगे जा रहे हैं, रिलीजन के नाम पर वोट मांगे जा रहे हैं और उसके लिए इस तरह के ख़राब स्टेटमेंट भी दिए जा रहे हैं जिसके कारण सोसाइटी का जो फैब्रिक है वो भी खतरे में पड़ सकता है। और कहीं ना कहीं इससे एक डिबेट शुरू हो गई है कि जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वॉयलेशन किया जा रहा है उसके लिए ईसीआई के पास तो कुछ पावर ही नहीं है उसके एनफोर्समेंट के लिए, क्योंकि उसे सिर्फ एक स्टेटमेंट देना पड़ रहा है, रिपोर्ट रिलीज़ करनी पड़ रही है कि प्लीज़ आप लोग जो है इस चीज़ को फॉलो करिए, लीड बाय एग्जाम्पल बनिए। ये सब रिक्वेस्ट करना पड़ रहा है आपके इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को। तो क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को कुछ पावर दी जानी चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। नाउ अब बात करते हैं रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में और रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में। जब तक के आप रजिस्टर्ड नहीं होंगे तब तक के आप इंडिया में इलेक्शन नहीं लड़ सकते। तो सबसे पहले पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म करने के बाद आपको अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन, बायलॉज या फिर मेमोरेंडम बनाना पड़ता है और वो मेमोरेंडम आपको सबमिट करना पड़ता है रजिस्ट्रेशन के लिए। उस मेमोरेंडम में आपको कुछ डिटेल्स देनी पड़ेगी, जैसे कि आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा कि जो पार्टी की ट्रू फेथ और एलिजेंस है वो कॉन्स्टिट्यूशन के लिए समर्पित है। पार्टी जो सोशलिज्म प्रिंसिपल है, सेक्युलरिज्म प्रिंसिपल है, डेमोक्रेसी प्रिंसिपल है, इसको फॉलो करेगी, इसके तरफ अपना एलिजियंस शो करेगी और अपहोल्ड करेगी सॉवरेनिटी को, यूनिटी को और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया को। जब तक कि आप ये स्टेटमेंट लिख करके अपने संविधान में, पार्टी के संविधान में नहीं देते हैं, तब तक कि आपकी पार्टी को रजिस्टर नहीं किया जाएगा। रजिस्टर कौन करेगा? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया आपकी पार्टी को रजिस्टर करेगा। आप अगर रजिस्टर्ड हो गए तो आप अनरिकॉग्नाइज्ड रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज उसी समय बन जाएंगे। कौन से सेक्शन के अंदर? सेक्शन 29 के अंदर आरपीए एक्ट 1951 में पूरी की पूरी प्रोसीजर रिक्वायरमेंट्स लिखी हुई है, जिसके थ्रू पॉलिटिकल पार्टीज को रजिस्टर किया जाता है। एक बार आप रजिस्टर्ड हो गए, उसके आप कोई भी इलेक्शन लड़ सकते हैं। अब बेनिफिट क्या होता है? बेनिफिट ये होता है कि जो भी डोनेशन मिलेगा आपको, अ, इलेक्शन लड़ने के लिए, वो सारा का सारा donation income tax act section thirteen A 1961 के अंदर एग्जाम्प्ट किया जाता है, उसे टैक्स, उसके ऊपर आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। इसके अलावा आपको एक कॉमन सिंबल भी दिया जाएगा, है ना, एक सिंबल भी आपको दिया जाएगा कि ठीक है ये झाड़ू से आप लड़ सकते हैं। जब आम आदमी पार्टी बनी थी तो उन्हें एक सिंबल दे दिया गया था कि चलो ठीक है झाड़ू से आप लड़ो। नेक्स्ट बेनिफिट क्या है? आप 20 स्टार कैंपेनर यूज़ कर सकते हैं अपने इलेक्शन कैंपेन में। आप 20 स्टार कैंपेनर डेजिग्नेट करिए और इनके थ्रू अपना इलेक्शन कैंपेन को क्या करवा सकते हैं, अ, जो भी कैंपेनिंग है, जो भी आप जो है प्रचार प्रसार कराना चाहते हैं, इन स्टार कैंपेनर से करवा सकते हैं। चीज़ें क्लियर है? ये सारे बेनिफिट्स किन के लिए है? अनरिकॉग्नाइज्ड रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज। अभी आपको रिकॉग्निशन नहीं मिला है, अभी आप सिर्फ रजिस्टर हुए हैं, जो कि फर्स्ट स्टेप है। इंडिया में 2790 एक्टिव रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ठीक, ये अन-, इसमें रिकॉग्नाइज्ड और अनरिकॉग्नाइज्ड दोनों है। अब रिकॉग्नाइज्ड पार्टी के बारे में बात करते हैं। जो पॉलिटिकल पार्टी है उसे एज अ स्टेट और नेशनल पार्टी रिकॉग्नाइज किया जाता है, किसके द्वारा? इलेक्शन कमीशन के द्वारा। और कौन से प्रोविजन के अंदर? Election symbol reservation and allotment order 1968 symbol order, अ, के द्वारा जो है आपको रज-, रिकॉग्नाइज किया जाता है एज अ नेशनल पार्टी और एज अ स्टेट पार्टी। तो हर पॉलिटिकल पार्टी जो रजिस्टर्ड है वो स्टेट और नेशनल पार्टी हो सकती है क्या? नहीं, उसके लिए उसे कुछ क्राइटेरिया फॉलो करना पड़ेगा, आपको कुछ सीट्स जीतनी पड़ेगी, कुछ परसेंटेज ऑफ वोट जीतने पड़ेंगे। जब तक कि आप ये नहीं कर रहे हैं इलेक्शन में, तब तक कि आपको रिकॉग्नाइज नहीं किया जाएगा। जैसे कि आम आदमी पार्टी पहले स्टेट पार्टी बनी और अब ये एक नेशनल पार्टी बन चुकी है, क्योंकि उसने जो जो क्राइटेरिया था इलेक्शन कमीशन के द्वारा जो निर्धारित किया गया था उसे कंप्लीट फुलफिल कर लिया है, इसलिए उसे नेशनल पार्टी रिकॉग्नाइज किया गया है। अभी अगर हम बात करें तो लगभग 61 स्टेट पार्टीज़ हैं और 6 नेशनल पार्टी हैं इंडिया में, ठीक। और ये जो है बार-बार चेंज भी हो सकती है, इसका मतलब जो पार्टीज़ है उन्हें डी रिकॉग्नाइज्ड भी किया जा सकता है, ये power election commission of India के पास होती है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास डी रजिस्टर करने की पावर नहीं है, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने 2002 में Indian National Congress versus Institute of Social Welfare और अदर रूलिंग में कहा था। कहा था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास डी रजिस्टर करने की पावर नहीं है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को अंडर आरपीए एक्ट 1951। एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस में डी रजिस्टर कर सकते हैं, जैसे कि आपने रजिस्ट्रेशन किया उसमें कुछ फ्रॉड किया है, या फिर आपके जो बायलॉज हैं वो उसमें जो भी क्राइटेरिया फुलफिल करना था आपने फुलफिल नहीं किया है, आपने कॉन्स्टिट्यूशन के लिए जो एलिजेंस शो करने कहा था वो सारी चीज़ें नहीं की है, आप कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में कोई कार्य कर रहे हो, तो उस केस में डी रजिस्ट्रेशन हो सकता है, लेकिन बाकी केसेस में डी रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता। ये जो डी रजिस्ट्रेशन है ये एकदम इनिशियल स्टेप में ही डी रजिस्ट्रेशन किया जा रहा है कि आपने जो है कुछ गड़बड़ी की है, कुछ फ्रॉड किया है। लेकिन अगर मान लीजिए बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी क्या करती है, अपना रजिस्ट्रेशन कर लेती है और उसके बाद जो टैक्स है उसको छुपाने के लिए जो है ये पॉलिटिकल पार्टी का इस्तेमाल किया जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो इनकम टैक्स है वो तो एग्जाम्प्ट है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन करेंगे और यहाँ से काला वाइट बनकर आएगा। तो ये जो पॉलिटिकल पार्टी है जो कि 2790 है, ये सारी 2790 कर क्या रही हैं, ये सारी की सारी जो काला धन है उसको सफ़ेद बनाने में लगी हुई है और इसको जो है डी रजिस्टर नहीं किया जा सकता। इन और इनफैक्ट अगर model code of conduct follow नहीं किया जा रहा है किसी पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा तो भी उसे जो है डी रजिस्टर्ड नहीं किया जा सकता। हालांकि एक प्रोविज़न ज़रूर दिया गया है जो आपका पैराग्राफ 16 ए है ऑफ सिंबल ऑर्डर, जिसमें ईसीआई के पावर्स पावर है रिकॉग्निशन सस्पेंड करने का और विड्रॉ करने का ऑफ रिकॉग्नाइज पॉलिटिकल पार्टी। लेकिन यहाँ पर डी रजिस्ट्रेशन की पावर नहीं है, यहाँ पर रिकॉग्निशन को सस्पेंड किया जा रहा है एज अ नेशनल पार्टी और as a state party. De registered अभी भी नहीं कर सकते आप मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को एनफोर्स करने के लिए। चीज़ें क्लियर है? तो यहाँ पर 2016 में क्या हुआ था, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उन्होंने कहा था कि उनको डी रजिस्ट्रेशन की पावर भी दी जानी चाहिए। बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी बहुत फर्जीवाड़ा कर रही है और बहुत समय से इनएक्टिव भी है। उन्होंने ये भी कहा था कि अगर पॉलिटिकल पार्टी 10 साल तक कंजिक्यूटिवली एक भी इलेक्शन कंटेस्ट नहीं करती है तो भी उसे डी रजिस्टर करने की पावर किसको मिलना चाहिए, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को मिलनी चाहिए। और यही सेम चीज़ लॉ कमीशन ने 2015 में भी कहा था। तो क्या ये रिफॉर्म किए जाने चाहिए, इसके बारे में आप लोग लिख सकते हैं। आपके मेंस में जो है ये क्वेश्चन आ सकता है इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स में, और इसमें आप ये लिख सकते हैं कि इलेक्शन कमीशन को डी रजिस्टर करने की पावर भी दी जानी चाहिए और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को एनफोर्स करने में ये काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। इसके अलावा जो डी रिकॉग्निशन है वो आज तक सिर्फ एक बार हुआ है। 2015 में नेशनल पीपल पार्टी का डी रिकॉग्निशन किया गया था, उन्हें सस्पेंड कर दिया गया था क्योंकि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के जो इंस्ट्रक्शन है उसे फॉलो नहीं कर रहे थे। तो ये आपको ध्यान रखना होगा। डी रिकॉग्निशन कर सकते हैं, एक बार किया भी है, डी रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं और अभी तक नहीं किया है, इसकी पावर मांगी जा रही है। दोनों के बीच में जो अंतर है उसे समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये हमारा अंतिम आर्टिकल था। That's it for today. Thank you and enjoy your day.